इंडो-पैसिफिक यानी मौजूदा समय का पानीपत, जहां आर्थिक और कूटनीतिक स्तर पर दुनिया की तमाम बड़ी लड़ाइयां लड़ी जा रही हैं। ये क्षेत्र बीते कुछ समय से दुनिया की जियोपॉलिटिक्स का केंद्र बना हुआ है और इस क्षेत्र में स्वतंत्रता सुनिश्चित करने और इस पूरे क्षेत्र में चीन का मुकाबला करने के लिए हाल ही में दूसरे quad summit का भी आयोजन किया गया। आज इस वीडियो में हम इसी quad summit की बात करेंगे, उसे संबंधित तमाम पहलुओं को समझेंगे और साथ ही क्वाड क्या है इसको भी समझने की कोशिश करेंगे। वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले वीडियो की रूपरेखा को समझ लेते हैं, यानी उन बिंदुओं की बात कर लेते हैं जिनके माध्यम से हम अपनी चर्चा को आगे बढ़ाएंगे। तो सबसे पहले इस वीडियो में हम खबर यानी न्यूज़ को देखेंगे, इसके बाद जानेंगे कि आखिर क्वाड है क्या और क्वाड की मौजूदा स्थिति क्या है, इसका इतिहास क्या है, इसको भी, इसके बैकग्राउंड को भी समझने की कोशिश करेंगे। इसके साथ ही quad summit 2022 के ओवरव्यू को समझेंगे, quad summit 2022 की बात करेंगे और साथ ही इस समिट के क्या हाईलाइट्स रहे, इस समिट की क्या मुख्य बातें रहीं, उन पर भी गौर करेंगे। इसके बाद अंत में निष्कर्ष और एक प्रश्न की भी चर्चा करेंगे जिसे आप मेंस के स्तर पर सॉल्व करने की कोशिश कर सकते हैं। ये पूरा विषय सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र 2 से संबंधित है। आप इसे अंतर्राष्ट्रीय संबंध और भारत के हितों पर अन्य देशों की नीतियों और राजनीति के प्रभाव जैसे खंडों से जोड़कर देख सकते हैं। वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले आज की खबर देख लेते हैं। आज की हमारी खबर पीआईबी से है। खबर है क्वाड जॉइंट लीडर्स स्टेटमेंट, यानी क्वाड के जो प्रतिनिधि हैं, जो लीडर्स हैं, उन्होंने एक संयुक्त बयान जारी किया है। ये खबर उसी से संबंधित है। तो चलिए सबसे पहले क्वाड के बारे में देख लेते हैं। तो क्वाड एक अनौपचारिक बहुपक्षीय समूह है, यानी एक अनऑफिशियल ग्रुप है जिसमें मुख्य तौर पर चार देश शामिल हैं। वो चार देश हैं अमेरिका, भारत, ऑस्ट्रेलिया और जापान। तो इसमें मुख्यतः चार देश शामिल हैं। इस पूरे समूह का प्राथमिक उद्देश्य स्वतंत्र एवं मुक्त इंडो-पैसिफिक क्षेत्र के लिए सहयोग सुनिश्चित करना है, यानी ये पूरा जो समूह है वो मुख्य तौर पर इंडो-पैसिफिक क्षेत्र पर ध्यान केंद्रित करता है। इंडो-पैसिफिक क्षेत्र की बात करें तो ये दो महासागरों और कई महाद्वीपों से मिलकर बना हुआ है। यही वजह है कि ये समुद्री व्यापार और नौसैनिक प्रतिष्ठानों का केंद्र है, जिसकी वजह से इस क्षेत्र को काफ़ी महत्वपूर्ण माना जाता है और दुनिया की कई बड़ी शक्तियां इस क्षेत्र पर नियंत्रण हासिल करने के लिए प्रतिस्पर्धा कर रही हैं, क्योंकि जिस भी देश का इस क्षेत्र पर नियंत्रण होगा वो दुनिया की आधी आबादी, आधे उत्पादन और आधे व्यापार पर नियंत्रण हासिल कर सकेगा। इस पूरे क्षेत्र पर बीते कुछ समय से चीन का वर्चस्व काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल रहा है। हालांकि चीन का मुकाबला करने के लिए ही क्वाड पहल का गठन किया गया है, लेकिन जो क्वाड पहल के जो प्रमुख नेता हैं, जो लीडर्स हैं, उन्होंने कभी भी अपने आधिकारिक बयान में ये स्पष्ट नहीं किया कि इस पहल का प्राथमिक उद्देश्य चीन का मुकाबला करना है, बल्कि उनका कहना है कि इस पहल का मुख्य उद्देश्य इंडो पैसिफिक क्षेत्र में स्वतंत्र एवं मुक्त नेविगेशन सुनिश्चित करना है। तो ये तो हुई क्वाड की बात। क्वाड की मौजूदा स्थिति को जान लेते हैं, उसके इतिहास को जान लेते हैं। तो क्वाड की शुरुआत मुख्य तौर पर 2004 में आई सुनामी के बाद हुई थी। इसके बाद 2007 में क्वाड की पहली बैठक आयोजित की गई, लेकिन उस बैठक का कोई भी संयुक्त बयान जारी नहीं किया गया। 2007 के बाद क्वाड मुख्य तौर पर निष्क्रिय हो गया, इसमें कोई भी एक्टिविटी नहीं हुई, लेकिन 2017 के बाद ये एक बार फिर सक्रिय हो गया। इसके बाद मार्च 2021 में चारों देशों के प्रतिनिधियों की पहली बैठक आयोजित की गई। ये बैठक वर्चुअल माध्यम से आयोजित की गई थी क्योंकि तब कोविड 19 चल रहा था, कोविड महामारी देखने को मिल रही थी और लॉकडाउन लगा हुआ था। इस बैठक के दौरान समूह का जो उद्देश्य है वो निर्धारित किया गया, क्योंकि इस बैठक से पहले समूह का कोई भी ऑफिशियल स्ट्रक्चर नहीं था। ये समूह एक अनऑफिशियल बना हुआ था। इस पूरी बैठक के दौरान इस समूह का एक ऑफिशियल स्ट्रक्चर निर्धारित किया गया, इसके उद्देश्य निर्धारित किए गए और इंडो पैसिफिक क्षेत्र को भी परिभाषित करने की कोशिश की गई इस बैठक के दौरान। इस बैठक के दौरान ये तय किया गया कि इस पूरे इस पूरे समूह का उद्देश्य होगा स्वतंत्र एवं मुक्त इंडो पैसिफिक क्षेत्र को बढ़ावा देना, यानी इसका उद्देश्य तय किया गया, इसका लक्ष्य तय किया गया इस बैठक के दौरान। इसके बाद सितंबर 2021 में क्वाड की पहली इन पर्सन बैठक आयोजित की गई। ये इन पर्सन बैठक अमेरिका में आयोजित की गई थी, इसकी मेजबानी अमेरिका ने की थी। इस बैठक के दौरान जलवायु परिवर्तन, कोविड 19 महामारी और इंडो पैसिफिक में मौजूद चुनौतियों पर चर्चा की गई। वर्तमान समय में क्वाड समूह के जो तमाम नेता हैं, तमाम लीडर्स हैं, वो जलवायु परिवर्तन, प्रौद्योगिकी, साइबर सुरक्षा, आपूर्ति श्रृंखला लचीलापन और इंफ्रास्ट्रक्चर एवं कनेक्टिविटी जैसे क्षेत्रों में सहयोग करते हैं, इस क्षेत्रों में विचार विमर्श करते हैं। तो ये तो हुई क्वाड की मौजूदा स्थिति। अब ये जो quad summit आयोजित किया जा रहा है 2022 का, इस समिट की बात कर लेते हैं। तो ये समिट, इस समिट की मेजबानी जापान द्वारा की जा रही है और समिट का आयोजन जापान के टोक्यो शहर में किया जा रहा है। टोक्यो में चारों देशों के प्रतिनिधि, चारों देशों यानी भारत, जापान, ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका के प्रतिनिधि एकत्रित हुए और वो क्षेत्रीय और वैश्विक मुद्दों पर चर्चा कर रहे हैं। इस पूरे समिट की बात करें तो ये समिट मुख्यतः सात थीम्स पर आधारित है, जिसमें शांति और स्थिरता, कोविड नाइन्टीन और वैश्विक स्वास्थ्य सुरक्षा, इंफ्रास्ट्रक्चर, साइबर सुरक्षा, क्वाड फेलोशिप, अंतरिक्ष यानी स्पेस संबंधी विषय और समुद्री डोमेन जागरूकता जैसे थीम्स शामिल हैं। इस पूरे समिट को हम सात थीम्स में बांट सकते हैं। अब इन थीम्स की बात कर लेते हैं कि इनमें क्या-क्या बात की गई है। तो सबसे पहले शांति और स्थिरता की बात करें, हम जानते हैं कि रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध चल रहा है और इसी युद्ध की पृष्ठभूमि में चारों देशों ने स्पष्ट किया है कि वो शांति एवं स्थिरता बनाए रखने के लिए प्रतिबद्ध हैं। इसके अलावा क्वाड के जो नेता हैं, जो लीडर्स हैं, उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय कानून, सभी देशों की संप्रभुता एवं क्षेत्रीय अखंडता का सम्मान करने जैसे प्रिंसिपल्स को अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था का केंद्र बिंदु माना है। यानी उनका कहना है, चारों लीडर्स का कहना है कि जो इंटरनेशनल ऑर्डर है उसमें अंतर्राष्ट्रीय कानून, सभी देशों की क्षेत्रीय अखंडता, इन प्रिंसिपल्स का सम्मान करना सभी देशों के लिए ज़रूरी है और सभी देशों को इन सिद्धांतों का पालन करना चाहिए। इसके अलावा इस समिट के दौरान स्वतंत्र एवं मुक्त इंडो पैसिफिक क्षेत्र के विजन को एक बार फिर से दोहराया गया। साथ ही ये भी स्पष्ट किया गया कि किसी भी एक तरफा कार्यवाही का चारों देश एक साथ मिलकर विरोध करेंगे। ये बयान मुख्य तौर पर चीन और ताइवान संघर्ष के की पृष्ठभूमि में दिया गया है। यानी अगर चीन किसी भी सैन्य माध्यम से इस क्षेत्र के नक्शे को बदलने की कोशिश करता है, ताइवान पर आक्रमण करने की कोशिश करता है, तो क्वाड समूह के चारों देश एक साथ मिलकर चीन की इस कार्यवाही का विरोध करेंगे। इसके अलावा इन चारों देशों ने व्यक्तिगत और सामूहिक रूप से इंडो पैसिफिक द्वीपों यानी इंडो पैसिफिक क्षेत्र में जो भी आइलैंड कंट्रीज हैं उनके साथ सहयोग को और ज़्यादा मजबूत करने की बात भी कही है, ताकि इस क्षेत्र में चीन का जो वर्चस्व पिछले कुछ समय से तेजी से बढ़ता जा रहा है उस वर्चस्व को कम किया जा सके, उसे रोका जा सके। तो ये तो हुआ शांति और स्थिरता। अब इसके बाद कोविड नाइन्टीन और वैश्विक चुनौती के थीम की बात करते हैं। तो चारों देशों ने घोषणा की है कि उन्होंने चारों देशों द्वारा अब तक 670 मिलियन से अधिक कोविड वैक्सीन प्रदान की गई हैं दुनिया के अलग-अलग देशों को। इसमें से लगभग 265 मिलियन वैक्सीन इंडो पैसिफिक के देशों को दी गई हैं। यानी चारों देशों ने मिलकर इंडो पैसिफिक के देशों के लिए वैक्सीन के लिहाज से काफ़ी बेहतरीन और महत्वपूर्ण कार्य किया है। इसके अलावा चारों देशों ने यह स्पष्ट किया है कि वे आगे आने वाले समय में प्रभावी, किफ़ायती और गुणवत्तापूर्ण वैक्सीन साझा करने के लिए और भी ज़्यादा प्रयास करते रहेंगे। इसके अलावा इस बैठक के दौरान दूसरे वैश्विक कोविड समिट का भी जिक्र किया गया। इस समिट का आयोजन अमेरिका में किया गया था। इसकी मेजबानी अमेरिका द्वारा की गई थी और इसमें क्वाड देशों के प्रतिनिधियों ने भी हिस्सा लिया था। इस समिट के दौरान तीन दशमलव दो बिलियन डॉलर की वित्तीय और नीतिगत सहायता प्रदान करने की बात की गई थी कोविड नाइन्टीन के लिहाज से। ये लेकिन ये तो हुए अल्पकालिक उपाय यानी शॉर्ट टर्म उपाय हैं। इस समिट के दौरान दीर्घकालिक उपायों की भी बात की गई। इसमें कहा गया कि दुनिया के जो गरीब देश हैं, विकासशील देश हैं और और इंडो पैसिफिक के जो देश हैं उनमें वैश्विक स्वास्थ्य संरचना को सुधार करने के लिए भी निवेश किया जाएगा। यानी जो हेल्थ प्रणाली है, हेल्थ सिस्टम है, उसमें सुधार करने के लिए भी इंडो पैसिफिक के जो देश हैं उनमें सुधार करने के लिए क्वाड समूह के देश एक साथ आएंगे और पूरी प्रणाली में सुधार करने के लिए निवेश किया जाएगा। तो ये तो हुई कोविड नाइन्टीन और वैश्विक स्वास्थ्य सुरक्षा का थीम। इसके बाद इंफ्रास्ट्रक्चर भी एक महत्वपूर्ण थीम है। किसी भी देश के विकास के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर में निवेश किया जाना सबसे ज़रूरी माना जाता है, उसके विकास के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। चीन अपनी belt one belt one road पहल के माध्यम से इस पूरे क्षेत्र में अपना वर्चस्व बढ़ाने की कोशिश कर रहा है। चीन का कहना है कि इस पहल में लगभग डेढ़ सौ देश शामिल है, जिसमें एशिया के देश, अफ्रीका के देश और यूरोप के देश शामिल हैं। अब इस पूरी पहल का मुकाबला करने के लिए, चीन के इस वर्चस्व का मुकाबला करने के लिए इंडो पैसिफिक क्षेत्र में इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ावा देने के लिए क्वाड क्वाड जो देश हैं उन्होंने भी इसमें निवेश करने के लिए साझा प्रतिबद्धता जाहिर की है। इसके अलावा इस पहल के माध्यम से चीन की कर्ज नीति से बचने के लिए भी उपाय किया जाएगा। चीन छोटे-छोटे देशों को कर्ज देता है और जब वो कर्ज नहीं चुका पाते हैं तो उनकी अवसंरचना पर जबरन अधिग्रहण कर लेता है, उसको अपने हिस्से में ले लेता है। तो इससे उन छोटे देशों को बचाने के लिए भी एक व्यवस्था का निर्माण किया जाएगा। इसके अलावा इन उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए इंडो जो क्वाड समूह के जो चारों देश हैं वो एक साथ मिलकर अगले पाँच वर्षों में 50 बिलियन डॉलर का निवेश करेंगे, ताकि जो छोटे देश हैं उन्हें चीन की कर्ज नीति से बचाया जा सके और उनमें इंफ्रास्ट्रक्चर का निवेश किया जा सके। तो इसके लिए 50 बिलियन डॉलर का निवेश किया जाएगा। जलवायु के लिहाज से बात करें तो इस पूरे समिट के दौरान आईपीसीसी यानी inter government panel on climate change की रिपोर्ट का भी जिक्र किया गया। ये रिपोर्ट काफ़ी डराने वाली है। इस रिपोर्ट में कहा गया है कि आने, आगे आने वाले समय में भारत समेत और दुनिया के तमाम अन्य देशों को जलवायु परिवर्तन के खासा और काफ़ी गंभीर परिणाम देखने को मिल सकते हैं। ऐसे में समिट के में जो चारों देश शामिल हुए थे उनके प्रतिनिधियों ने स्पष्ट किया कि वे पेरिस समझौते को दृढ़ता से लागू करेंगे और कोप 26 के तहत जो भी उद्देश्य निर्धारित किए गए थे उन्हें की प्राप्ति के लिए यथासंभव प्रयास किए जाएंगे। इसके अलावा इस समिट के दौरान Quad climate change adaptation and mitigation package की भी घोषणा की गई। इस पैकेज की शॉर्ट फॉर्म है क्यू चैम्प। इस पैकेज के तहत स्वास्थ्य, स्वच्छ ऊर्जा आपूर्ति श्रृंखला को मजबूत करने, आपदा जोखिम को कम करने और पैसिफिक आइलैंड देशों के लिए रणनीति विकसित करने पर जोर दिया जाएगा। ये तो हुई क्लाइमेट की बात, जलवायु की बात। इसके बाद साइबर सुरक्षा की बात कर लेते हैं तो किसी भी जैसे जैसे तकनीक विकसित होती जा रही है, साइबर सुरक्षा भी एक महत्वपूर्ण विषय बनता जा रहा है। किसी अपने देश के लिए, अपने देश की महत्वपूर्ण बुनियादी अवसंरचना की रक्षा करने के लिए साइबर हमलों से रक्षा करना काफ़ी ज़रूरी हो गया है। ऐसे में साइबर सुरक्षा संबंधी खतरे से निपटने के लिए जो भी क्वाड समूह के देश हैं वो इससे जुड़े जो भी खतरे हैं उन्हें आपस में साझा करेंगे, आपस में उनको लेकर बातचीत करेंगे। साथ ही क्वाड साइबर सुरक्षा साझेदारी के तहत क्वाड देश इंडो पैसिफिक क्षेत्र में क्षमता निर्माण कार्यक्रमों का समन्वय भी करेंगे। यानी इस पहल के तहत इंडो पैसिफिक क्षेत्र में जो भी देश शामिल हैं उनमें साइबर सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए समन्वय किया जाएगा। इसके अलावा इस पूरे समिट के दौरान क्वाड फेलोशिप की भी बात की गई। क्वाड फेलोशिप का प्राथमिक उद्देश्य जो भी क्वाड देश हैं, इंडो पैसिफिक के देश हैं, उनके बीच पीपल टू पीपल संबंधों को और ज़्यादा मजबूत करना है। क्वाड फेलोशिप के तहत स्टेम क्षेत्रों यानी science, technology, engineering and mathematics, इन क्षेत्रों में जो भी बच्चे स्नातक की डिग्री हासिल करना चाहते हैं, ऐसे 100 छात्रों को हर साल संयुक्त राज्य अमेरिका यानी अमेरिका में पढ़ने के लिए भेजा जाएगा इस फेलोशिप के तहत। ये भी इंडो पैसिफिक क्षेत्र के लिए एक महत्वपूर्ण पहल है। इसके अलावा अंतरिक्ष थीम के तहत ये स्पष्ट किया गया कि जो अंतरिक्ष तकनीक है, जो स्पेस टेक्नोलॉजी है, वो जलवायु परिवर्तन, आपदा की तैयारी और प्रतिक्रिया और महासागरों एवं समुद्री संसाधनों के सतत उपयोग के लिए महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकती है। ऐसे में इन सभी क्षेत्रों में अंतरिक्ष तकनीक का प्रयोग किया जाएगा जल्द ही। इसके अलावा अंतरिक्ष डेटा तक सार्वजनिक पहुंच सुनिश्चित करने की भी बात की गई है। इस संबंध में जल्द ही प्रयास किए जाएंगे। यानी जो भी चार देश हैं, भारत, ऑस्ट्रेलिया, जा-, japan और अमेरिका, वो अपने अंतरिक्ष संबंधी डेटा की सार्वजनिक पहुंच सुनिश्चित करने का प्रयास करेंगे। इसके अलावा एक ऐसा पोर्टल भी विकसित किया जाएगा जहां चारों देशों के, अ, जो सामूहिक डेटा है, अंतरिक्ष संबंधी डेटा है, वह वो मौजूद होगा। तो ये तो हुई अंतरिक्ष की बात। इसके बाद अंत में समुद्री डोमेन जागरूकता की बात कर लेते हैं। तो इसे सुनिश्चित करने के लिए समुद्री डोमेन जागरूकता हेतु इंडो पैसिफिक पार्टनरशिप की शुरुआत की गई है। इस पार्टनरशिप के तहत रियल टाइम डेटा प्रदान करने की बात की गई है। इस पार्टनरशिप का प्राथमिक उद्देश्य मानवीय या प्राकृतिक आपदाओं, यानी ऐसी आपदाएं जो मानव के कारण उत्पन्न होती हैं, जैसे हाल ही में रूस और यूक्रेन का बीच युद्ध शुरू हुआ है, या किसी भी प्राकृतिक आपदा से निपटने के लिए क्षेत्रीय भागीदारी सुनिश्चित करने हेतु इस पूरी पहल को डिजाइन किया गया है। तो ये तो हुई समुद्री डोमेन जागरूकता की बात। अब अंत में निष्कर्ष की बात कर लेते हैं। तो निष्कर्ष के तौर पर हम कह सकते हैं कि रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध चल रहा है और इस युद्ध को शुरू हुए तीन महीने से भी ज़्यादा समय बीत चुका है। इस युद्ध की शुरुआत के बाद से ही दुनिया दो हिस्सों में बंटती दिखाई दे रही है। एक ओर वो देश हैं जो रूस का समर्थन कर रहे हैं, जबकि दूसरी ओर वो देश हैं जो यूक्रेन का खुलकर समर्थन कर रहे हैं। लेकिन इस पूरी स्थिति में भारत ने अब तक अपनी न्यूट्रलिटी की पॉलिसी को बनाए रखा है और भारत ने रूस का विरोध नहीं किया है। और भारत के इस रुख के चलते कई पश्चिमी देश भारत से नाराज हैं। लेकिन इस समिट में शामिल होकर भारत ने स्पष्ट कर दिया है कि भारत की प्राथमिकताएं क्या हैं, यानी भारत इंडो पैसिफिक क्षेत्र को कितना ज़्यादा महत्व देता है। इस समिट में शामिल होकर भारत ने स्पष्ट कर दिया। इसके अलावा इंडो पैसिफिक क्षेत्र में अमेरिका की अनुपस्थिति के चलते इस क्षेत्र में चीन का वर्चस्व पिछले कुछ समय से खासा तेजी से बढ़ता नजर आ रहा है। अमेरिका इस क्षेत्र में कूटनीतिक और राजनीतिक स्तर पर तो पहले से मौजूद था, लेकिन आर्थिक स्तर पर अमेरिका की अब तक कोई भी उपस्थिति मौजूद नहीं थी। लेकिन इस पहल के माध्यम से अमेरिका आर्थिक स्तर पर भी यहाँ मौजूद है। इसके चलते अगर इस पूरी पहल में जो भी घोषणाएं की गई हैं, अगर उन्हें सही ढंग से लागू किया जाता है तो क्वाड इस पूरे क्षेत्र में, इंडो पैसिफिक क्षेत्र में चीन का एक विकल्प बनकर सामने आ सकता है। चलिए अब एक प्रश्न की चर्चा कर लेते हैं। प्रश्न मेंस का है। प्रश्न है कि यूरोप और इंडो पैसिफिक क्षेत्र में हो रहे भू राजनीतिक बदलावों के मद्देनजर क्वाड की प्रासंगिकता पर चर्चा कीजिए। यानी बीते कुछ समय से यूरोप और इंडो पैसिफिक क्षेत्र में जो बदलाव देखने को मिल रहे हैं, इंडो पैसिफिक क्षेत्र में चीन का वर्चस्व तेजी से बढ़ रहा है, वहीं यूरोप में युद्ध की एक नई स्थिति जन्म ले रही है। ऐसे में क्वाड की क्या प्रासंगिकता है, आपको इस बात पर चर्चा करनी है। मुझे आशा है कि इस वीडियो के माध्यम से जिन भी बिंदुओं पर बात की गई है वो आपको समझ में आएंगे और अगर आपके प्रश्न पत्र में इससे संबंधित कोई भी सवाल आता है तो आप उसे आसानी से हल कर सकेंगे। धन्यवाद।